नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आप देख रहे होंगे cryptocurrency के लिए स्पष्ट रूल बनाने की ज़रूरत आरबीआई, यानी हमारे आरबीआई और आरबीआई गवर्नर साहब कुछ ना कुछ cryptocurrency के लिए खैर वो नेगेटिव ही रहते हैं और कोई पॉजिटिव न्यूज़ तो हो नहीं सकती है। तो एक तो ये बात करेंगे, दूसरा कुछ baby doge और shiba inu से रिलेटेड है और आगे जो binance का FUD चल रहा है उसके बारे में भी। तो चलिए एक एक के बाद एक सबको कवर करते हैं। पहले लेते हैं ये जो अपने आरबीआई गवर्नर साहब ने क्या बोला है, ज़रा इनके बारे में देख लेते हैं। कुछ महीने पहले आरबीआई ने cryptocurrency को एक स्पष्ट खतरा करार देते हुए कहा था कि किसी चीज़ की वैल्यू अगर किसी असेट के आधार के बिना केवल विश्वास पर बनी है तो वह केवल सट्टेबाजी है। तो ये कोई नई बात नहीं है, आरबीआई गवर्नर साहब तो बहुत पहले से ये चीज़ कहते आ रहे हैं और हम लोग भी सुन सुन के इस चीज़ को पक चुके हैं एक तरह से, वही कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, आरबीआई के deputy governor general T Ravishankar ने कहा कि cryptocurrency क्या है, इसका क्या कार्य है, इसे समझाने के लिए रूल्स बनाने की ज़रूरत है। उन्होंने बताया कि cryptocurrency का उपलब्ध डाटा भ्रामक है। उनका कहना है कि इस मार्केट को प्रभावी तरीके से रेगुलेट करने की ज़रूरत है। तो देखिए, रेगुलेट तो किया ही जाएगा और रेगुलेशन के लिए बात चल भी रही है चारों तरफ। देखिए, जी ट्वेंटी की बात है और जो भी है, सारी सरकारें लगी हुई हैं। तो अब जो भी है, देखिए रेगुलेशंस तो बनेंगे और बनने चाहिए भी, क्योंकि जो आजकल चल रहा है उसके लिए देखिए रेगुलेशंस का आना बहुत ज़रूरी है। लेकिन हाँ, देखिए जो आरबीआई का या आरबीआई गवर्नर या डिप्टी गवर्नर का जो भी स्टेटमेंट है, देखिए मैं तो उससे कोई इत्तेफाक रखता नहीं हूँ और मुझे तो ये हमेशा से ही नेगेटिव लगे हैं और वो नेगेटिव ही कुछ ना कुछ उनके कमेंट आते हैं। तो जो भी है, एक ये न्यूज़ थी आपके लिए जो सामने रखना ज़रूरी था। चलिए, यहाँ आप एक चीज़ देख रहे होंगे, baby doge army keeps expanding Shib lag behind, यानी कि baby doge जो है, यानी कि जो होल्डर्स हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं shiba inu इस मामले में पीछे हो रहा है। और खैर है भी, देखिए होल्डर्स के मामले में अगर इसमें कोई दो राय नहीं है, काफ़ी पीछे है shiba inu. और आज की डेट में अगर shiba inu के होल्डर्स हैं तो लगभग बारह लाख और साठ हज़ार के आसपास इसके होल्डर आप मान के चलें। और शिवा और उसके baby doge के जो होल्डर हैं वो लगभग सोलह लाख छियालीस हज़ार हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि देखिए होल्डर्स के मामले में baby doge shiba inu से काफ़ी आगे निकल चुका है। तो ये कहीं ना कहीं चर्चा का विषय भी है कि भाई अभी baby doge काफ़ी छोटा कॉइन अगर shiba inu के मुकाबले देखा जाए तो, लेकिन होल्डर्स के मामले में कहीं ना कहीं ये आगे निकल गया है और shiba inu इससे कहीं ना कहीं बहुत पीछे रह गया है। तो ये कहीं ना कहीं एक baby doge होल्डर्स के लिए अच्छी बात है कि कहीं ना कहीं देखिए विश्वास जो है baby doge में अभी भी लोगों का बरकरार है और shiba inu से ज़्यादा है, एक तरह से एक तरह से ज़्यादा बढ़ रहा है। तो अच्छी बात है baby doge होल्डर्स के लिए। भाई आप लोग थोड़ा सा अभी बस हिम्मत रखिए कि कोई जो मार्केट के हालात हैं उसके लिए आपको देखिए हिम्मत ही रखनी पड़ेगी। देखिए हम सीजे binance के ट्विटर हैंडल पर आ गए हैं और जब से ये binance का FUD फैला है तब से जो है कमेंटबाजी दबा के हो रही है, खूब कमेंट हो रहे हैं, binance के खिलाफ भी हो रहे हैं और binance अपना जो है बचाव भी एक तरह से कर रहा है। देखो भाई भाई बचाव तो करता भी है। अब देखिए, अब दो घंटे पहले का एक ट्वीट है, इग्नोर फड कीप बिल्डिंग, यानी कि फड को इग्नोर करो जो भी है। अब ये भाई क्रिएट तो हुआ ही है कहीं ना कहीं से, अब इतना जल्दी भी नहीं होगा कि भाई आपने कह दिया और उसको जो है इग्नोर कर दिया जाए। अब जैसे binance ने बोला है Reuters has it wrong again, यानी कि रॉयटर जो है एक बार फिर से गलत है। और ये अपनी जो है पूरी एक तरह से वो है ना सफाई दे रहे हैं, पूरा एक आर्टिकल है इनका, आप पढ़ सकते हैं। लेकिन उसमें क्या है कि भाई इन्होंने अपनी तरफ से बोला है, लेकिन भाई कहीं ना कहीं जो जस्टिस डिपार्टमेंट है यूएस का, वो भी अपनी जगह देखो सही होगा। हम ये नहीं कहते कि वो भी पूरी तरीके से गलत है, और ना ही ये कहते हैं कि भाई binance पूरी तरीके से गलत है। अब ये तो जांच का विषय है, जो जांच हो रही है उस हिसाब से पता चलेगा आगे क्या होता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा। देखिए आप ये Binance NFT our exclusive ape staking program is now live, यानी जो एप है, एप एनएफटी जो है, आप उसकी स्टेकिंग भी अब कर सकते हैं, वो लाइव है। तो ये binance ने एक तरह से ये stake your B A Y C M A Y C N F Ts to earn daily ape coin token reward up to 199% APR and share ape coin token ape coin token rewards. See our exclusive advantage below and staking. तो आप यहाँ ये देख सकते हैं, यानी जो कोई पूछ रहा था मुझसे कि एनएफटी का क्या वो स्टेकिंग लाइव हुआ, तो बिल्कुल आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर जो है स्टेकिंग का इन्होंने एक तरह से अनाउंस कर दिया है। और आज ये जो मैजिक एक तरह से आज लिस्टिंग हुई, इस मैजिक ने तो binance के लिए ही एक नया मैजिक खड़ा कर दिया। और आप देखें ना आज पूरे दिन में क्या एक अच्छा खासा फंड फैला, और वो कहीं ना कहीं जो है मार्केट के लिए भी थोड़ा सा नेगेटिव सेंटेंस ही बना। अब देखते हैं आगे क्या होता है। ये हम मार्केट कैप पर हैं तो यहाँ देखिए बीटीसी जो थोड़ा सा गिरा था वो दोबारा से एक तरह से सत्रह हज़ार की रेंज में पहुँच गया है। आप देख रहे हैं बीटीसी जब ये फंड आया उस टाइम पे जो है बीटीसी भी नीचे आया, लेकिन बीटीसी फिर दोबारा से सत्रह हज़ार की अपने रेंज में पहुंच गया है। मेन चीज़ है bnb. देखिए bnb जो है अभी भी लगभग आप अंदाज़ा देख लीजिए लगभग पाँच परसेंट के आसपास अभी भी गिरा हुआ है, और जो कहीं ना कहीं जैसे ऊपर जो जाना चाहिए था वो अभी भी जो है नहीं जा रहा है। और कुल मिला के देख रहे हैं आप 290 से 275 पर आ गया है घट के। तो bnb में अभी थोड़ा सा डर है, और ये डर में भी देखिए जब तक थोड़ा सा सारा क्लियर नहीं हो जाएगा, थोड़ा क्लैरिफिकेशन नहीं आ जाएगा पूरी तरीके से, यानी कि अंदर से न्यूज़ जब तक नहीं, जस्टिस डिपार्टमेंट से जब तक नहीं आएगी कोई न्यूज़, तब तक ये थोड़ा सा पैनिक रहेगा। अभी क्या है कि जो न्यूज़ है वो केवल हाँ एक तरह से वो कहते हैं कि खबरों में है जो अंदर से निकली, यानी कि ऑथेंटिक जो खबर चाहिए वो अभी भी जस्टिस डिपार्टमेंट से आनी ज़रूरी है।
जैसे ही वो न्यूज़ आएगी उसके बाद देखिए बहुत सी चीज़ें फिर क्लियर कट हो जाएंगी, क्या सही है क्या गलत है या क्या एक्शन रिएक्शन जो हो रहा है। अभी क्या है कि केवल खबर है और जो एक तरह के ना बैक बैकडोर से खबर निकलना, बस वो वाली खबरें हैं कि पहले जस्टिस डिपार्टमेंट से कोई ऑथेंटिक न्यूज़ निकल के बाहर आए। तो चलिए उसी चीज़ का इंतजार है कि भाई ये जैसे ही कुछ क्लियर होता है तो मार्केट भी अच्छा होगा। लेकिन कुल मिला के बीटीसी ने अपनी दोबारा से पोजीशन फिर से हासिल कर ली है। लेकिन हाँ, bnb अभी भी जो है थोड़ा सा कन्फ्यूजन में है, यानी यहाँ पर प्राइस थोड़ा सा अभी आके रुक गया है। तो आप भी थोड़ा सा सतर्क रहिए, बाकी पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मे भी हो सकता है सब कुछ हैंडल हो जाए, लेकिन अभी थोड़ा सा फिर भी आप होशियार ज़रूर रहिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।